आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेगनेंसी में महिलाओं को एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम होती है। उन प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम मैंने यहाँ पर पिक किया है कि महिलाओं के डिस्चार्जेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये डिस्चार्जेस बढ़ना क्या नॉर्मल है, इसको आप खतरे के संकेत मानेंगे या तुरंत डॉक्टर के पास जाएंगे, क्या करेंगे, उसकी सारी डिटेल नॉलेज इस वीडियो में मैंने दी है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। जब हमारे मन में इस तरह की चीज़ें आती हैं, जब हमें कुछ चीज़ भी अनयूजुअल लगती है, चाहे वो डिस्चार्जेस ही हमारा कुछ बढ़ा हुआ क्यों ना हो, हमें लगता है कि हमारे बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं होगा, कहीं जल्दी कुछ मिसकैरेज तो नहीं हो जाएगा, इस तरह की भावनाएं चलती रहती हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आप बिल्कुल भी निगेटिविटी से दूर रहे। आप जितना अच्छा सोचेंगे उतना ही अच्छा आपके साथ होगा। तो आप मिसकैरेज वगैरह के बारे में ना सोचें। अगर आपकी डिस्चार्जेस बढ़ी हुई से लगती है तो ये माँ प्रकृति की देन है कि आपका प्राइवेट पार्ट खुद की क्लीनिंग कर रहा होता है। जब प्राइवेट पार्ट खुद की क्लीनिंग करता है तो उसके आसपास का जो एरिया होता है उससे आपके बच्चे को कीटाणु से रक्षा मिल सके, इसलिए वहाँ के डिस्चार्जेस बढ़े हुए से आपको लगते हैं। जैसे ही बच्चे का गर्भरोपण होता है, जब भी आपके यूट्रस की दीवार पे बच्चा चिपकता है, आपका जो सर्विक्स होता है वो क्लोज हो जाता है, क्योंकि इंटरनल ऑस जब क्लोज होती है तो इसका यही इंडिकेशन होता है कि बाहरी किसी भी एक्सटर्नल बैक्टीरियाज का या कोई इन्फेक्शन का असर बच्चे के ऊपर ना पड़े और उस टाइम पे ये क्लोज होता है। लेकिन ये पूरी प्रेगनेंसी की जब जर्नी कंप्लीट हो जाती है, महिला जब अपने लेबर पेन में होती है, तब इंटरनल ओस भी खुलती है, एक्सटर्नल ओस भी खुलता है और ये सर्विक्स 10 सेंटीमीटर का हो जाता है, तभी जाके आपके बच्चे का सर आउट होता है। तो आप ये बिल्कुल ना सोचें कि ये डिस्चार्जेस क्यों आ रहे हैं, ये माँ प्रकृति की देन है कि आपके डिस्चार्जेस बढ़ते हैं ताकि कोई एक्सटर्नल बैक्टीरिया वहां पर हमला ना कर पाए। अब रही बात कि ये डिस्चार्जेस दूसरे कारण से भी बढ़ती है, क्योंकि कई बार जब बच्चे का वजन बढ़ रहा होता है, बच्चा अपना यूट्रस में एक्सपैंड कर रहा होता है, तो वहाँ के मसल भी खिंचते हैं और निचले अंगों पे काफ़ी ज़्यादा जोर पड़ता है, भार पड़ती है, जिसकी वजह से भी कई बार आपको यूरिन भी लीक हो सकती है, क्योंकि ब्लैडर के ऊपर भी अगर दबाव पड़ता है और बार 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 प्रेगनेंसी में होता यह है कि जब भी अगर आप यूरिन पास करने जाती हैं, यूरिन के कुछ ट्रेसेस बच जाते हैं। यूरिन के ट्रेसेस बचते हैं तो आपको लगातार बार बार यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी होती है, जो कि रिकरेंट होती है, बार बार होती है। तो इस तरह की बार बार यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से भी ये डिस्चार्जेस लगते हैं। लेकिन अगर ये अनयूजुअल हैं, बहुत ज़्यादा आपको इचिंग हो रही है, रेड रेडनेस है, रैशेज है, आपको तकलीफ हो रही है, तो ऐसे केस में अपने गायनी से मिलना बिल्कुल ना भूलें। लेकिन अगर ये डिस्चार्जेस नॉर्मल है, जिसमें कोई फाउल स्मेल नहीं है, अगर White Discharge आ भी जा रहा है तो ये कुछ देर के बाद या फिर अगर आप करवट बदलते हैं या थोड़े टाइम के बाद ये बंद हो जाता है तो आप इसको नॉर्मल कंसीडर करेंगी। लेकिन बहुत ज़्यादा इसके बारे में परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन लास्ट टाइम पे जब अगर आपका नौवां महीना लगता है तो आपको म्यूकस के प्लग का डिस्चार्ज होता है। वो म्यूकस का प्लग का डिस्चार्ज होता है बिल्कुल क्लियर, मतलब आपको लगेगा कि बलगम जैसा एक क्लियर डिस्चार्ज हो गया। पीले कलर का भी हो सकता है, सफ़ेद भी हो सकता है, या उनमें कुछ ब्लड के धारियां भी आपको दिखाई दे सकती हैं। तो अगर वो डिस्चार्ज हो रहे हैं, इसका मतलब कि वो म्यूकस प्लग का डिस्चार्ज है।
और उसके बाद ही आपके बच्चेदानी का मुंह खुलेगा और बच्चे का सर आउट हो जाएगा। लेकिन उसके पहले तक जो डिस्चार्जेस आते हैं, मे बी आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, सेकंड ट्राइमेस्टर में, थर्ड ट्राइमेस्टर में भी, तो वो नॉर्मल होते हैं। लेकिन डिस्चार्जेस अगर बहुत ज़्यादा हैं, आपको उससे तकलीफ हो रही है, आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस लग रही है, ऐसे केस में अपनी गायनी से मिलना बिल्कुल ना भूलें। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और जो भी आपके मन में क्वेरी आती है कुछ भी वीडियो से रिलेटेड या आपके मन में जो भी क्वेरी है, आप किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर लिखें। हो सकेगा तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगी, क्योंकि हर एक का रिप्लाई देना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता है, घर के बहुत सारे काम होते हैं, तो मैं उससे रिलेटेड वीडियोस आपको बना करके दूंगी। अगर वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल होंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि ऑलरेडी अवेलेबल है तो आप उनको देख लीजिए। तो आप मेरे वीडियोस को सर्च करें, आपके जितने भी सवाल हैं कहीं ना कहीं वीडियो में छुपे होंगे, तो पूरी पूरी वीडियो देखना ज़रूरी है। Thank you so much for watching twins my world care.